और बच्चा लोग कैसे हो? चलो चलते हैं कुछ नया सा करने। तो इस छोटे से शॉल को देखिए, बहुत ही अमेजिंग है और ये शॉल अपना मल्टीपर्पज़ है, किसी भी यूज़ में आप ले सकते हैं। मैं आपको बताऊंगी कि आगे इसको हम किस किस यूज़ में ले सकते हैं। अभी आपको ये समझ नहीं आ रहा होगा ये किस काम के आएगा, लेकिन बहुत जल्द आपको समझ में आ जाएगा। चलिए वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक रिक्वेस्ट जरूर करूंगी कि जब भी आप इस चैनल पर नए आए हैं तो इसे सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल न जाएं। ये देखिए मैंने इसके धागे कैसे बांधे हैं वो मैं बता देती हूँ। क्योंकि ऊन नॉर्मल है, पतली वाली है, तो मैं इसको डबल करके इस तरीके से एक पुट्ठे पर बांध रही हूँ। अगर आपके पास ऊन काफ़ी मोटी वाली है तो आप सिंगल धागे से ये सारा काम कर सकते हैं। ये देखिए मैंने एक धागा बांध दिया, थोड़ी दूरी पे मैं डबल करके फिर से एक धागा और बांध देती हूँ। हमें सारा काम डबल धागे से ही करना है, डबल ऊन से ही करना है। मेरे पास ये नॉर्मल ऊन पड़ी थी तो मैंने इसी का ही यूज़ किया है। ये दो धागे मैंने आपको बांध के दिखाए हैं, इसी तरीके से पंद्रह सोलह धागे मैंने यहाँ पर बांध दिए हैं। अब ये काम तो हो गया, इसे बिना सिलाई, बिना क्रोशिए के, बिना सुई धागे के हम कैसे बनाएंगे वो देख लेते हैं। दो कलर मैंने ले लिए, आप चाहें तो एक सिंगल कलर से भी ये सारा काम हो सकता है। यहाँ मैंने बालों में यूज़ आने वाली जो पिन होती है वो यूज़ की है, आप सेफ्टी पिन भी यूज़ कर सकते हैं। बस हमें कोई गीठा वगैरह नहीं लगाना है, गठान नहीं लगाना है, बस आपको करना क्या है उसको इस पिन के अंदर डाल देना है। अब हम क्या करेंगे, इस पूरे जो बोर्ड का सेंटर ढूंढेंगे। मान के चलिए मेरे पास पंद्रह हैं तो सात इधर सात इधर करके बीच में जो पंद्रहवीं वाली लाइन है उस पर मैं इसको बांध देती हूँ। एक से दो गांठें आप लगा दीजिए बस। अब बारी आती है इस पर काम करने का। जैसे वीविंग करते हैं ना अपन, बुनाई करते हैं ना, बस वही बुनाई कैसे करनी है। हमें क्या करना है, एक लाइन को छोड़ के दूसरी लाइन के अंदर इस पिन को ले जाना है। ये देखिए ध्यान से देखेंगे सारी चीजें बड़े आराम से समझ आ जाएंगी। यस, आधे से हमने शुरू किया, अब वापस इसको यहाँ से ले लेते हैं। अब लास्ट वाला धागा जो था वो नीचे की तरफ गया, तो अब हम इसको इसको ओवरलैप करेंगे। कैसे करेंगे ओवरलैप? इस तरीके से। ये देखिए ओवरलैप करके नेक्स्ट वाले से मैंने शुरू किया। अब एक को छोड़ के दूसरे पे आना है। ये देखिए बहुत ही आराम से आपको दिख रहा है। ये देखिए कितनी बढ़िया डिजाइन बन रही है। और इसको हमेशा अपने पास धीरे-धीरे खींचते जाइए और इसको बहुत ज़्यादा खींचना नहीं है जिससे हमारी साइज़ का ही फ़र्क आ जाए, तो इस बात का बस आपको ध्यान रखना है। अब वापस वहाँ से भी हमने इसी तरीके से लिया, एक के अंदर डालना है, एक को छोड़ना है। लास्ट वाला धागा कहाँ गया? नीचे की तरफ। ये देखिए यहाँ पर भी खास ध्यान रखें कि इसको खींचे नहीं बस। अब सेकंड वाले धागे से शुरू कीजिए।
बहुत ही बढ़िया। बैठे बैठे आप कितना भी बढ़िया काम कर सकते हैं। वैसे तो मार्केट में क्या नहीं मिलता, लेकिन घर में जब हम अपने हाथों से कोई काम करते हैं उसकी बात कुछ और ही होती है, उसकी वैल्यू कई गुना बढ़ जाती है। ये देखिए कितनी सुंदर वीविंग लग रही है ना, ऐसे लग रहा है पता नहीं कैसे हमने इसकी बुनाई की हुई हो। कई बार हम खाली टाइम में बैठे रहते हैं, कभी धूप में कभी टीवी पर, तो ऐसे में हमारा काम भी हो जाए और हमारे हाथों में गर्मी भी लगे। अगर घर में कोई भी फालतू आपके पास ऊन रखी हो, इससे आप मल्टीपर्पज़ कुछ भी बना सकते हैं। इससे आप baby blanket बड़ा सा बना सकते हैं, पलने में डालने के लिए बना सकते हैं, पूजा के लिए बना सकते हैं, ठाकुर जी के लिए बना सकते हैं। आप किसी भी यूज़ में से बनाइए और एंजॉय कीजिए। बनेगा भी बड़ा आसानी से, ना तो आपको सिलाई चाहिए, ना सुई चाहिए, ना ही आपको ज़्यादा मेहनत करनी है, फटाफट बनेगा। इस तरीके से मैंने काफ़ी सारी लाइनें इसकी पूरी कर दी हैं। अब यदि आपको मैं एक और बात बताऊं, अगर आपको बीच में कोई कलर देना है तो कुछ नहीं करना है उसके लिए, खाली कोई भी कलर को आप जोड़ दीजिए। आप कहीं से भी शुरू कर देंगे वो चलेगा, बस उसको नॉट बांधनी है नीचे और बस बुनाई करना शुरू कर देनी है। ये भी सारा काम मैं डबल धागे से ही कर रही हूँ। कुछ लाइनें आप वाइट की भी दे सकते हैं, मैंने ऑफ वाइट की दे दी हैं। ये देखिए, इस वाइट को भी हम उसी तरीके से एक छोड़ के एक आगे को लेना है। अब मेरे को क्या करना है, उसके बाद वापस मुझे ग्रीन शुरू करना है। मैंने आपके सामने दोपहर में कल शुरू किया था, रात भर में ये छोटा सा बन के तैयार हो गया। दो लाइन बची है, अभी आपके सामने कंप्लीट हो जाएगा। है ना बड़ा आसान सा। इसे कब बना रहे हो मुझे कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। जब ये कंप्लीट हो जाए तब आप उसे वहाँ थोड़ा रोक दीजिए। जो पीछे हमने बांधा था उसे आप इस तरीके से कट कर दीजिए। कट कितना करना है ये आप देख लीजिए।
एक और बात, अगर आपको जिस साइज़ का बनाना है उसी साइज़ से आपको पुट्ठे को लेना है या किसी Cardboard को लेना है, उतनी बड़ी साइज़ का आपका ब्लैंकेट तैयार हो जाएगा।
अब इस पुट्ठे को हटा दीजिए। जो भी आपके धागे हों उन्हें आप अंदर पीछे की तरफ कर दीजिए, चाहे पिन से या सुई से। अब आप बराबर का इस तरफ से भी कट कर दीजिए। अब आप चाहें तो कुछ मत कीजिए, बस यहाँ पर गठान बांध दीजिए क्योंकि ये खुल ना जाए। दो दो धागों को लेकर आपस में गांठें बांधते जाइए। ऐसा करने से ये खुलेगा नहीं और यहीं मजबूत होकर रह जाएगा। बस इस तरीके से दो दो आप गठाने आपस में लगाते जाइए जिससे वो खुलेगा नहीं। आपके पास कोई मोती वगैरह पड़े हों तो यहाँ पर मोती डाल डाल के इसे गठाने बांध दीजिए और इसकी सुंदरता बढ़ जाएगी। लास्ट में आपका मन करे तो मैं भी इस तरीके से छोटा सा ब्रश लिया है मैंने और उसको इस तरीके से ऊन को खोल रही हूँ।
अब उसको बराबर से मैं काट देती हूँ। गोपाल जी के लिए ऊन के हम टोपी कैसे बना सकते हैं, इसका वीडियो मैंने पहले आपको दिया था, उसकी लिंक भी डाल दूंगी, अगर आप डालना चाहें, बनाना चाहें तो उसे आप देख सकते हैं। ये छोटे-छोटे जो काम है ना, इससे संतुष्टि बहुत मिलती है और घर में रखी चीज़ों का यूज़ भी होता है। और कई बार जब हम बच्चों के साथ बैठते हैं खाली, तो बच्चे भी हमारी ये क्रिएटिविटी जब देखते हैं तो बहुत ज़्यादा उत्साहित होते हैं कि मम्मी, दादी, नानी अगर ये काम कर सकते हैं तो हम क्यों नहीं। तो ये बहुत ही अच्छा लगता है। वीडियो पसंद आए लाइक ज़रूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब करने में कोई कंजूसी न कीजिए।